आप सभी का स्वागत है हमारे न्यु वल्लॉग में तो दोस्तों आज हमारी है मो सरै और दोस्तों ममी लोग जो है भी खेत में है अबी आए नहीं है और दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा जो गेहु है वो उगना सुरु हो चुके है तो अभी उनके ओपर डालेंगे वो भी एकदम नाचुरल और दोस्तों ये हमारी दस अजार और ये अमारा बेल ये अकदम नैय बेल और दोос्तों जो हमारी बड़ी भैस पिंकी और उसकी जो भThose पिंकी उने बूबू भी लेके गए है चनोग घास चराने के लिए और दोस्तों जो उनके गोबर से बनता है य compose हो जाता है उसके बाद दोस्तों इसे जो है खेत में डालते हैं और दोस्तों अभी मम्मी लोग खेत में गए हुए हैं और दोस्तों हमारे वहाँ पर ऐसा होता है ना दोस्तों हमारे गाव में मल्दम महिलाए जो है ना एक दूसरे के मदद करते हैं एक दूसरे को पॉल्ट लगाते हैं और दोस्तों पहला की आज हमारा मोघ खतम हो जाएगा फिर मेरी मम्मी जो है किसी और गल जाएगे उनका मोघ सारने के लिए तो इसकी पतर provaty मेहलाया है तो इनका इंतजार करते है कि कब तक आते हैं दोस्तों अभी मम्मी लोग ने चाहे पील जाहे है तो अभी में चाही नहीं बणाहोंगा और दूस्तों आपको पता है यह दिसके सासे पूछता है यह यह सब्सक्नुक्त did देखां देखा कर ने क्या मस्ते लियां और अब भी दोस्ता जल्दी詐लेंपें और धे जाने के दो सकते हैं कितना भारी होता हो गाए औरभी दिक सकते दोस्थर तक खेत के जाने के लिए तो दोस्तों यह हमारा बड़ा पिंकी है यह हमारा चोटा पिंकी है यह हमारा दसजार है यह हमारा बैल है और यह बूबु है दोस्तों बूबी जो है अभी गौव से आ चुके है और दोस्तों इतना बूब बचा है ममी लोग बोल रहे हैं कि इतना मोज है यह कल ले जाएंग क्योंकि दोस्तों जो भी मम्मी लोग गए है यह आखरी राउंड है उसके बार रात हो जाती है सभी ताइजी चाची लोग अपने घर को जाएंगे बाकी जो है कल सुबह या साम को सारेंगे तो दोस्तों आज की व्लाग मैं तब तक के लिए बाइबाइब लव यौल